किसान भाइयों, आज बात करेंगे भिंडी की अगेती खेती कब और कैसे करें। किसान भाइयों, इस वीडियो में तीन पॉइंट पर चर्चा करेंगे। पहला पॉइंट, खेत की तैयारी कैसे करें और खाद का प्रयोग कौन से करें। दूसरा पॉइंट, बीज का प्रयोग कितना करें। तीसरा पॉइंट, बुआई का सही समय क्या है। किसान भाइयों, इस फसल को सही समय पर बुआई कर लेते हैं तो सबसे कम लागत में अच्छी कमाई कर सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो नमस्कार किसान भाइयों, आपके अपने यूट्यूब चैनल saral kheti में स्वागत है। जितने भी हमारे किसान भाई इस चैनल पर नए आए हैं या जो किसान भाई अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सबसे पहले बात करते हैं खेती की तैयारी कैसे करें और खाद का प्रयोग कौन से करें। सबसे पहले खेत को दो से तीन बार जुताई करा के मिट्टी को भुरभुरा बना लें। अच्छा उत्पादन लेने के लिए 15 से 20 टन प्रति हेक्टेयर गोबर की खाद और साथ में नत्रजन 80 किलो प्रति हेक्टेयर, सिंगल सुपर फास्फेट 60 किलो प्रति हेक्टेयर और पोटास 60 किलो प्रति हेक्टेयर की दर से मिट्टी में मिला देना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं बीज का प्रयोग कितना करें। भिंडी की बिजाई के लिए अगर सिंचित अवस्था में हो तो ढाई किलो से लेकर तीन किलो प्रति हेक्टेयर और असिंचित अवस्था में हो तो पाँच से सात किलो प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता होती है। और अगर हाइब्रिड बीज है तो पाँच किलो प्रति हेक्टेयर बीज दर पर्याप्त होता है। बुआई से पहले तीन ग्राम मेनकोजेब कार्बेंडाजिम प्रति किलोग्राम की दर से उपचारित करना चाहिए। गर्मी के दिनों में भिंडी की बुआई कतारों में करनी चाहिए। कतार से कतार की दूरी 25 से 30 सेंटीमीटर और कतार में पौधे से पौधे की दूरी 15 से 20 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। भिंडी के लिए गर्म वातावरण सबसे बढ़िया माना जाता है। बीज उगने के लिए 27 से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त होता है और अगर 17 डिग्री सेल्सियस से कम है तो बीज अंकुरित नहीं होता है। bhindi ki kheti को खरपतवार से दूर रखें, नियमित रूप से निराई गुड़ाई करना चाहिए। बुआई से 15 से 20 दिन बाद पहली निराई गुड़ाई करना ज़रूरी होता है। अब बात कर लेते हैं बुआई का सही समय क्या है। भिंडी की अगेती खेती कर किसान अधिक लाभ कमा सकते हैं। भिंडी का सब्जियों में प्रमुख स्थान है। ग्रीष्मकालीन भिंडी की बुआई के लिए फरवरी मार्च माह पीक समय होता है। यदि फसल लगातार लेनी है तो वर्षाकालीन भिंडी की बुआई जून जुलाई में भी की जा सकती है। वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।